हेलो बच्चों, आज हमारा क्वेश्चन है estimate the following difference to the nearest thousand. हमें इसको पहले नियरेस्ट थाउजेंड करना, फिर उसका डिफरेंस निकालना। देखो five thousand six hundred ninety three है, अब हम देखेंगे नियरेस्ट थाउजेंड। अब five thousand six hundred ninety three अगर हम देखेंगे five thousand by five thousand six hundred किसके बीच आता, फाइव थाउजेंड और सिक्स थाउजेंड के बीच आता। अगर हम इसका मिड देखेंगे तो फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड हो जाएगा। हमें देखना अगर फाइव थाउजेंड से लेके five thousand four hundred ninety nine तक है तो ये क्या हो जाता है, नियरेस्ट फाइव थाउजेंड हो जाएगा। ये सब मिड पॉइंट तक जाएंगे, ये आगे चला जाता है सिक्स थाउजेंड। अब यहाँ देखो फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड है तो ये हमारा क्या हो जाएगा, सिक्स थाउजेंड हो जाएगा। ये नियरेस्ट क्या हो जाएगा, सिक्स थाउजेंड और minus three thousand two hundred fifty two है। अब देखो थ्री थाउजेंड और ये किसके बीच आएगा, फोर थाउजेंड के बीच आएगा। हमारा मिड पॉइंट देखेंगे थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड है और ये हमारा क्या है, थ्री थाउजेंड टू समथिंग इधर होगा, तो ये हमारा हो जाएगा नियरेस्ट थ्री थाउजेंड हो जाएगा। अगर हम मिड पॉइंट तक पहुंच गए तो ये आगे चला जाता। ओके, अब सिक्स थाउजेंड से थ्री थाउजेंड माइनस कर दो, कितना बन जाएगा, थ्री थाउजेंड हमारा आंसर हो जाएगा। ओके, ऐसे देखेंगे three thousand nine hundred sixty one, भाई देखो आप थ्री थाउजेंड नाइन हंड्रेड, तो ये तो सिंपल हमें दिख रहा है कि फोर थाउजेंड के नियरेस्ट है। One thousand two hundred eighty, one thousand two hundred, देखो वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड होता है तो हम नियरेस्ट कर देते हैं इसको टू थाउजेंड के नियरेस्ट, लेकिन ये हमारा क्या वन थाउजेंड के नियरेस्ट है। फोर में से वन गया थ्री और ये हो जाएगा थ्री थाउजेंड। ओके, ऐसे देखो सेवन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, देखो सेवन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, अगर हमारा सेवन थाउजेंड और एट थाउजेंड के बीच है, इसका मिड पॉइंट कितना सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, लेकिन फाइव हंड्रेड से सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड से थोड़ा आगे तो ये क्या हो जाएगा, एट थाउजेंड के नियरेस्ट चला जाएगा। Okay, two thousand eight hundred भाई फाइव हंड्रेड से आगे, मिड पॉइंट से आगे, तो ये क्या हो जाएगा, थ्री हंड्रेड हो जाएगा, थ्री थाउजेंड हो जाएगा। ओके, माइनस कर दो, फाइव में थ्री गए कितना बचेगा, एट में से थ्री गए कितना बचेगा, फाइव, ये जीरो जीरो। ओके, देखो वन थाउजेंड टू हंड्रेड तो ये सीधे सीधे वन थाउजेंड हो जाएगा भाई, और नाइन हंड्रेड एट्टी ये भी वन थाउजेंड के नियरेस्ट वन थाउजेंड है। ओके, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा जीरो। ओके।